राधे राधे आप सभी को, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सबकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। हम्म, अब चलिए आज की इस वीडियो में हम section 112 से रिलेटेड एक मेंस का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, section 112 जो कि Legitimacy से रिलेटेड है। ऑलराइट, तो देखो क्वेश्चन को बिगिन करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं। अगर आपने section 112 को, अगर आपने section 112 को या section 112 तक इंडियन Evidence Act के लेक्चर सीरीज को अच्छे से अटेंड कर लिया है, केवल तभी इस क्वेश्चन को आंसर करने का अटेम्प्ट करें। अदरवाइज होगा क्या, अगर आपने बिना लेक्चर को अटेंड किए डायरेक्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश की तो इससे जो आपका कंसेप्ट क्लैरिटी है वो बिल्डअप नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरी आपसे दरखास्त है कि अगर आपने section 112 तक सभी सेक्शन अच्छे से कर लिए हैं तभी इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा। ऑलराइट, तो चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं, ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन ये है that wife is alleging कि जो बच्चा है वो उसी के हस्बैंड का है। ठीक है, वाइफ ये अलेज कर रही है कि जो बच्चा है वो उसी के हस्बैंड का है जी, but on the contrary husband is claiming कि जनाब ये बच्चा तो मेरा हो ही नहीं सकता, this is not my son. क्यों? Because I am unable to procreate child, biologically मैं बच्चा करने में इनकैपेबल हूं, I am impotent and hence this can not be my child, और इसलिए जो बच्चा है ये मेरा नहीं हो सकता। He also produces medical records in order to support his impotency, और अपनी इस इंपोर्टेंसी को सपोर्ट करने के लिए उसने क्या किया, उसने मेडिकल रिकॉर्ड भी कोर्ट रूम में सबमिट कर दिए। ठीक है, वाइफ कह रही है कि जो बच्चा है वो उसका है, लेकिन जो हस्बैंड है वो कह रहा है नहीं जनाब I am impotent, मैं तो बच्चा करने के लिए कैपेबल ही नहीं हूं, तो ये बच्चा तो मेरा हो ही नहीं सकता। और इस चीज को सपोर्ट करने के लिए उसने कोर्ट रूम में अपने मेडिकल रिपोर्ट्स भी सबमिट कर दिए। राइट, अब क्वेश्चन ये है, tell me whether this fact, ये जो फैक्ट है पूरा का पूरा कि वाइफ जो अलेज कर रही है कि वो बच्चा उसका है, लेकिन हस्बैंड कह रहा है कि नहीं I am impotent और ये जो बच्चा है वो मेरा हो ही नहीं सकता, तो क्या ये जो पूरा का पूरा फैक्ट है, क्या ये इंडियन Evidence Act के रेलेवेंसी के पोर्शन में कहीं रेलेवेंट है?
क्या ये पूरी सिचुएशन इंडियन Evidence Act के सेक्शन 5 से 55 इनमें कहीं भी रेलेवेंट है? हम्म, बताइए क्या लगता है जज साहब? Section 6, section 7, section 8, section 9, section 10, section 11, section 12 and so on. क्या है इंडियन Evidence Act के सेक्शन 6 से लेकर सेक्शन 55 इनमें कहीं भी रेलेवेंट है? हम्म, बताइए, लीजिए टाइम आराम से अपना सोच लीजिए। और मैं तो कहता हूं आप एक काम करिए, अगर आपके पास इंडियन Evidence Act का बेरक मौजूद है तो आप उसको भी खोल के इसका आंसर कर सकते हैं, मुझे उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बताइए। हाँ जी, तो मिला इसका आंसर या नहीं? क्या ये इंडियन Evidence Act के सेक्शन 6 से 55 में कहीं रेलेवेंट है? अब बच्चे कह रहे हैं कि सर क्या आप भी ना बस बहकी बहकी बातें करते हो, ये फैक्ट तो रेलेवेंट हो ही नहीं सकता, ना तो ये रेस जस्टे में फॉल कर रहा, ना ये occasion, opportunity, cause, effect, motive, conduct, conspiracy etcetera इन सब में फॉल कर रहा। तो ये जो फैक्ट है ये तो रेलेवेंट हो ही नहीं सकता। हम्म, ये चल रहा है आपके माइंड में? तो देखो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आंसर इज यस, ये जो फैक्ट है, ये जो सिचुएशन है, ये बिल्कुल रेलेवेंट है। कहां रेलेवेंट है? सेक्शन 11 क्लॉज 1, कहां पर? इनकंसिस्टेंट फैक्ट में। ठीक है, कैसे? बिकॉज हस्बैंड की इंपोर्टेंसी के फैक्ट ने क्या किया, वाइफ के प्ली को इनकंसिस्टेंट कर दिया। वाइफ जो कोर्ट रूम में ये प्ली रेज कर रही थी कि बच्चा उसी के हस्बैंड का है, इस फैक्ट को इनकंसिस्टेंट कर दिया। ठीक है, तो इसलिए जो पूरी की पूरी सिचुएशन है या पूरा का पूरा फैक्ट है, ये section 11 क्लॉज 1 इनकंसिस्टेंट फैक्ट में रेलेवेंट होगा। समझ में आया? अगर आपने सेक्शन 11 को बहुत अच्छे से अटेंड किया है तभी इस क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आएगा, अदरवाइज इस क्वेश्चन का आंसर आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि जो क्वेश्चन है आपको अच्छा लगा होगा। हम्म, तो चलिए कमेंट करके बताइए आप में से कितने लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर किया, आप में से कितने लोगों ने इस क्वेश्चन को सेक्शन 11 क्लॉज 1 से कनेक्ट कर लिया।
हम्म, अगर आपने इस क्वेश्चन को गलत अटेम्प्ट किया है तो आप अपने आप को इवेल्युएट करिए, कहाँ आपसे गलती हुई, कैसे आपने इस क्वेश्चन को गलत अटेम्प्ट किया, क्या आपने क्वेश्चन को समझने में जल्दबाजी करी या आपको ठीक तरीके से जो कंसेप्ट है अभी समझ में ही नहीं आया। तो अपने आप को इवेल्युएट करिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आप में से कितने लोगों ने इसका सही आंसर किया है। ओके।